स्वागत है आप सभी का MB NEWS 27 में। कटिहार जिले के डंडखोड़ा प्रखंड अंतर्गत महेशपुर पंचायत के टिकैली गांव के सोनू कुमार राय पिता स्वर्गीय गांधी राय, जिनकी मृत्यु ठीक आज से तीन चार साल पूर्व हो चुकी है और आज उनका घर चलाने वाला एक बेटा जिस पर पूरे घर का भार था, उसका भी आकस्मिक निधन गोवा में हो गया। प्राप्त जानकारी के अनुसार सोनू बाहर ही रहकर मजदूरी करता था तथा पिता के जाने के बाद अपने परिवार का भरण पोषण करता था, लेकिन बीते 2 जनवरी को रात में अचानक उसकी तबीयत खराब हो गई और उसकी मृत्यु हो गई। अब सबसे बड़ी बात यह है कि अब इस परिवार का क्या होगा। जब हमारे संवाददाता मोहम्मद तोहिद ने पीड़ित परिवार से बात की तो उन्होंने बताया कि कुछ आर्थिक सहायता हेतु कदवा विधायक डॉक्टर शकील अहमद खान से हम लोग बातचीत करने गए थे, तो विधायक ने कहा कि उनके निजी कोष में इस तरह की कोई भी आर्थिक राशि उपलब्ध नहीं है। यह बोलकर विधायक ने अपना पल्ला झाड़ लिया। विधायक तो विधायक, पीड़ित परिवार को कोई भी प्रशासनिक सहायता अभी तक नहीं मिली। आपको बता दें कि सोनू अपने पीछे पत्नी, मां और चार छोटे-छोटे बच्चे, जिनमें तीन बेटी और एक बेटे को छोड़कर चला गया। वहीं आज मृत सोनू का शव गोवा से अपने निजी आवास पहुंचा, जिससे पूरे गांव में सन्नाटा छा गया। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल हो गया है।